इस वीडियो में हम बात करेंगे इस खूब सूरत से प्लांट की जिसे फाइकस सफारी कहते हैं और वेरिगेटिड फाइकस भी कहते हैं फाइकस की बहुत सारी वेराइटी जाती हैं उन में से यह बहुत ही खूब सूरत वराइटी है मेरा परसनली यह बहुत फेवरिट प्लांट है फाइकस की पत्यों की बात करें तो पत्यों का रंग इसका बहुत जाता अट्रक्टिव होता है मैंलिस प्लांट में यह है इसकी है बहुत खुब सूरत हो ती है लीटर है अब देख सकते हैं इसके जो है जिस है अपना करने और इस पीज में इस हचाता है तो बीच में तोलillar नो में चार्घ से Mr. कई मीटर तरको कर सकता है घर मीन पर है तो काफी उच उचे इसके फार हो जाते हैं और बहुत अкое हिसाबस कर रात 아प के इस वीडियो में बताऊंगे कि इस तरहां से इस प्लांट की थोड़ा सा केयर आप कर सकते हैं सबसे बढ़िया है क्योंकि मिट्टी को मौस्चर काफी परसंद है अगर इसके गंले में हुमिडिटी बनाये रखते हैं तो इस प्लांट काफी अच्छा चलता है अगर आपकी पत्या पढ़ रही है इसा जलती भी दिख रही है इसका सबसे में रिजन यह हो सकता है कि आपके पादी में पानी की कमी है तो आप इसाब से इसको ठीक कर सकते हैं पादी को एक्सेस वाटर भी नहीं देना है एक तरह मॉडरेट वाटर कंडिशन रखनी है इसके लाबा इस प्लांट की विशेष्टा है कि इसको रूट बाउंड पसंद है इसलिए इसको इसके जिस आपका पाद है उसके आपको पाद में इसको लगाना चाहिए अगर छो आप इसी तरह से करें जैसा पिक्चर में दिखाया गया है जितना पार्ट आप गमले से बहां निकाल साथे इसको निकाल दीजे और इसको इसको रूट बाउंड रहने दीजिए वना पादा खराब ही हो सकता है तो आप बात करिंग इसकी प्लांट प्लांट हो जाता है मैं इसी साल मैंने पहली बार एक्सपेरिमेंट किया थाah öğığım यह उर बहुत ऑसी पेड जो inडूर प्लांट होथे हैं जिनकी ककी क्टिंग हम लगा सकते हैं तो मैंने इसी साल पहली बार विन्टर्स में ट्राइकः कर ने करने का मुझे लगदा था क्टिंग भी मैंने लगाई थी अक्टूर के स्टार्टिंग में तो ये देखिए आप इसमें रूट्स काफी अच्छे से डेपलब हुई है और बहुत बढ़िया ये कटिंग तयार हुई है मुझे अमीद नहीं थी कि इतने अच्छी तयार हो जाएगी लेकिन फाइकस की कट करने की तोची मैंने का इसे भी चेक कर लेते हैं तो मुझे लगा कि इसमें रूट्स आ गई है और इसमें कुछ दिनों से मैं देख भी ली थी कि इसमें पत्या आने लगी थी तो इस तरह से इसकी कटिंग भी आसानी से लग गई तो ये एक एक्सपेरिमेंट था मेरे युज़ कीजिए तो इसके बाद बात करेंगे इसके कुछ कियर टिप्स की तो कियर टिप्स में सबसे पहले बात करेंगे कि इसकी मिट्टी को आपने ड्राइ नहीं होने देना है मिट्टी अगर ड्राइ रही तो पत्तियां खराब होने लेगेंगी मिट्यों का विंटर में वैसे भी सनलाइट इतनी पेज नहीं होती है पर समर्स में आपको इसको एक दम डायेक्ट सनलाइट से बचाना होता है विंटर्स में रख सकते हैं और जब कोई पती ऐसी गलने लगें या फे खराब होने लगें तो निखाल दीजिए ताकि बाकी पत्यों पे इस बचाना होता है तो जाद अपके अगर रफ्रस बढ़ता है तो उससे देख लीजेगा वन्यागर ठीक मौसम है मौर्डरेट कंडिशन है तो इंडोर रखी आउडोर रखी बस 3-4 गंटे के अब दूप इसको दिखा देना फटिलाइजर विंटर्स में नहीं देने होते हैं इस प्लांट को बुशी बनाने के लिए देखो मैंने भी समे कोई पूर नहीं करिये क्योंकि मेरा पौधा बहुत पुराना नहीं है तो मैंने से भी ठोड़ा ग्रो होने दिया है प्रूनिंग आप स्प्रिंग में कीजिए गा प्रिंग अर सब्सक्राइब नशन ने करते है लेकिन रिपोर्टिंग अगर आप स्प्रिंग में करते हैं तो अच्छा रहेगा वरना गयर जरूरत है तो करनी चाहिए भी वी और दुस्री चीज़ में बता रही थी अगर आप के नोपी बनाना चाहते हैं अपने प्लांट की हलाएं कि यह प्लांट के नोपी में ही काफी और इसका प्लांट बना सकते हैं तो इसकी प्लिक में अगले शमर करें के लिए लीडिये और तो ne हाट प्रूनिंग एतनी भी हाट नहीं करनी ताकि जिससे पौधे को दुबारा ग्रो करने में काफी दिक्कत हो जब भी आप हाट पूनिंग करें तो ध्यान रिखें कि जहां से कटिंग कर रहे हैं उसके नीचे थोड़ा बहुत कुछ स्टेम्स निकली हो ताकि पौधे को कु फाइदे वही हैं आपको अच्छी प्रूनिट जो हमारे अट्मस्फियर में टॉक्सिक अलिमेंट होते हैं फॉर्मेल डी डी हईड हो गया जायून हो गया तॉल्वन हो गया इसी तरह बहुत सारे अलिमेंट होते हैं जो एटमसफियर की दॉक्सिट्वी को बढ़ाते हैं तो इस से आपको बचाएगा और हर ब्लान्ट ही करता है तो बहुत ही बहुत ही बहеждák है एक बार लाएंगा कर दो सालो साल चलेंगे और इस तरह से ये एक वीडियो था फाइकर सफारी के ओपर वीडियो आपको पसंद आए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें ये सब्सक्राइब करें चैनल को